Hey everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं जिसका ताल्लुक है कश्मीर के बजट से, क्योंकि आपको पता है एक फरवरी को इंडिया में बजट आया था, तो उसमें जो कश्मीर के लिए पैसे रखे गए हैं वो तकरीबन है पैंतीस हज़ार पाँच सौ इक्यासी करोड़, यानी बजट रखा गया है, क्योंकि एक ठीक ठाक अमाउंट बनती है डेवलपमेंट और बाकी सब चीज़ों के लिए। और मेरे ख्याल में कोई पाकिस्तान में पंजाब का होता है शायद इतना, या सिंध का होता है, तो हम देख लें कि हमारे एक सूबे का कितना है और वहाँ पे सिर्फ कश्मीर का कितना है। हमें सोचना चाहिए हम क्यों कंपैरिजन करते रहते हैं। कुछ लोग अभी तक ख्वाबों की दुनिया में रहते हैं। बहरहाल वीडियो देखते हैं, उसके बाद हम मज़ीद डिस्कशन करेंगे। आइए शुरू करते हैं। थ्री टू वन एंड
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कल हमारे finance minister Nirmala Sitharaman ji द्वारा देश का बजट पार्लियामेंट में पेश किया गया, जिसमें कश्मीर को 355 बिलियन डॉलर्स रुपीस दिए गए हमारे सरकार द्वारा, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट आता है।
Mahatma Gandhi ji. हम्म तीन सौ पचपन बिलियन डॉलर।
और इस अमाउंट में पाकिस्तान की पूरी बजट तक को खरीदा जा सकता है, जहां पाकिस्तान एक एक बिलियन डॉलर्स के लिए दर बदर भटकता रहता है, एक देश से दूसरा देश। वहीं दूसरी तरफ भारत असली कश्मीरियों के लिए 355 बिलियन रुपीस खर्चने को तैयार हो चुका है।
देख लो भाई पाकिस्तानियों, तुम ख्वाबों की दुनिया में रहते हो।
लेकिन फिर भी ये जाहिल pakistani कहते रहते हैं कि भारत कश्मीरियों पे जुल्म कर रहा है। और दोस्तों दूसरी तरफ पाकिस्तान के फॉर्मर होम मिनिस्टर शेख चिल्ली को गिरफ्तार कर लिया गया है, क्योंकि अब pakistani आर्मी शेख चिल्ली का सॉफ्टवेयर अपडेट करना चाहती है।
ओ शीदा टल्ली साहब, शीदा टल्ली कहो भाई, शेख चिल्ली तो।
इसके साथ साथ इमरान खान के एक और चमचे इमरान खान रियाज, जो कि जर्नलिस्ट है, उन्हें भी सॉफ्टवेयर अपडेट के लिए उठाया गया है।
और हमारी अदालतों ने ज़मानत दे दी है,
तो चलिए दोस्तों आगे इस वीडियो को देखते हैं।
उसे भी छोड़ दिए शायद।
ये बताएं, आपने अभी कश्मीर की बात की, आज ही वहाँ पर बजट पेश हुआ है इंडिया में, उन्होंने तकरीबन three three fifty five billion rupee सिर्फ कश्मीर के लिए दिए हैं।
शुएब भाई
वो मेरी बात सुने, अगर वहाँ रियासत होती तो ये पहले तो इतने पैसे नहीं कभी उन्हें दिए थे, अब तो उन्होंने वहाँ कब्जा कर लिया, रियासत को तोड़ दिया है।
हम्म।
वो तो इससे डबल भी करें तो हमें क्या है, उनकी आज़ादी तो छीन ली ना।
कश्मीरियों को तो फ़ायदा है कि नहीं डेवलपमेंट?
नहीं, कश्मीरियों का क्या फ़ायदा है, वो आप देखते नहीं रोज़ इंडिया, वहाँ तो वो अपने
जी,
क्या
उन्होंने बैंकर बनाने हैं, अपने उन्होंने करना है, वो कश्मीरियों को आम पब्लिक को फ़ायदा नहीं है कोई।
अबे चचा तुम्हारे बाल उतर गए लेकिन तुम्हें अकल ना आई।
जो हमारे पास कश्मीर है वहाँ पे हम कितनी डेवलपमेंट कर रहे हैं वो तो हमारे पास है ना, आज़ाद भी हम उसे कहते हैं, सारा कुछ कहते हैं, वहाँ पे कितनी डेवलपमेंट कर रहे हैं, कितना बजट दे रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर?
जी बिस्मिल्लाह, पहले तो मैं बहुत मशकूर हूँ आपका कि आपने मुझे टाइम दिया। तो जो हमारे पास जो हमारे पास कश्मीर है, सबसे पहले हमने उनको खुद मुख्तारी का राइट दिया है, उनका वज़ीर आज़म, उनका सदर अपना है, उनका बजट अपना है। और सबसे बड़ी बात है कि उनको हमने जितना फैसिलिटेट किया, दुनिया के अंदर कोई भी ताकत जो है उसको फैसिलिटेट नहीं करती।
क्या किया
अभी आपने मिर्ज़ा इदरीस साहब से हमारे जो है अपना founder member Pakistan Peoples Party Zulfikar Ali Bhutto के ख़ास साथियों में से थे, इनकी रहा इनके साथ थे जब रखी गई। इन्होंने आपने पूछा कि जो कश्मीर के अंदर जो बजट रखा गया उसमें जो है वो हमारा क्या हिस्सा है। तो मेरे भाई इसके अंदर मुसलमानों को उन्होंने बहुत खूबसूरत जवाब दिया कि वो वहाँ पे उन्होंने बंकर बनाने हैं, उन्होंने अपनी आर्मी को दिया। आपको पता है कि हमारी टोटल जो आर्मी की स्ट्रेंथ है वो आठ लाख है, जबकि वहाँ पे मकबूजा कश्मीर के अंदर इंडिया की जो फ़ौज है वो बारह लाख के करीब है, बल्कि इससे भी तजावज़ है।
अच्छा।
तो वो उन्होंने जो बजट दिया है वो उन्होंने अपनी आर्मी को दिया है, ना कि हमारे मुसलमानों को।
इन बेवकूफ़ों को ये नहीं पता
दूसरी बात ये कि वहाँ पे जो हिंदुओं की जो
अच्छा, उन्होंने
डिफेंस बजट और होता है, डेवलपमेंट बजट और होता है।
हिंदुओं की आबादी है वहाँ पे उन्होंने उनको दिया है, मुसलमानों को नहीं दिया। तीसरा आपने
ज़्यादा आबादी वहाँ हिंदुओं की है या मुसलमानों की?
अब जो है ना, अब जो उन्होंने जब वहाँ पे जाके जो है वो अपने स्टैटिस्टिकल स्टैटिस्टिकल फिगर्स जो शो नहीं कर रहे, अब तकरीबन पैरेलल आबादी है। अब आपने कहा कि आपके जो है वो लीडर्स जो है उन्होंने नारे मारे, तो हमारे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो वहाँ पे इसको इंटरनेशनल फोरम के ऊपर इसको बुच्चड़ कहा है, इसको कसाई कहा है, जिसने गुजरात में मुसलमानों का जीना हराम किया हुआ है।
कहाँ से ये पढ़ते हैं यार? बेटा वो बिलावल जरदारी है, भुट्टो नहीं है।
तो हम जो है वो डायलॉग के साथ हम बायलेटरल रिलेशन चाहते हैं ऑन इक्वल फुटिंग्स।
<laughs> इंडिया ने कब कहा कि इक्वल फुटिंग्स? इक्वालिटी तब होती है जब बात होती है उन्नीस बीस की, चाहे वो डिफेंस में हो, चाहे इकोनॉमी में हो, या चाहे आपकी एक्सपोर्ट्स में हो, इम्पोर्ट्स में हो। इक्वल फुटिंग होगी तो इक्वल बात होगी ना। अभी डिप्लोमेटिकली भी हम इक्वल नहीं हैं, इकोनॉमिकली भी हम इक्वल नहीं हैं, डिफेंस के लिहाज से भी हम इक्वल नहीं हैं, तो हम कहाँ से इक्वालिटी या इक्वल बेसिस पे बात करना चाहते हैं? देखें, उनकी तरफ से सिर्फ एक एक मुतालबा है मेरे ख्याल में, ए, मैंने अब तक जितनी भी वीडियोस देखी हैं उसमें जो जितने भी न्यूज़ पे हमें उनके पॉलिटिशियंस या फिर डिफेंस एनालिस्ट मिलते हैं, वो एक ही मुतालबा करते हैं जी पाकिस्तान जो है वो एल ओ सी या आसपास के इलाकों में से जिहादी तंजीमों का ख़ात्मा करें, हम मिल के बात करते हैं। मेरे ख्याल में मोर और लेस यही बात होती है। तो हम इस तरफ तो आते नहीं हैं, लेकिन हमने बात करनी है। ऐसे नहीं होता सर, किसी के भी घर में आप पटाखा फोड़ें, मोहल्ले में ही देख लें, किसी के घर के दरवाज़े के आगे भी फोड़ें तो वो गुस्सा कर जाता है। आप तो वहाँ पे जाके जो है ना कार्रवाइयाँ करवाते हैं और फिर उन्हें मुजाहिद का नाम देते हैं। बात सीधी सी है जनाब, कहीं और इंसान को मारा जाए तो आप उसे मुजाहिद कहते हैं, अपने घर में जब हमारे यहाँ धमाका होता है तो हम उसे दहशतगर्द कहते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना सा है, बात समझने की है कि किसी और के घर में आग लगा रहे हैं, हमारे घर में भी लगती है तो जितना दुख हमें तब होता है तो दूसरी टाइप पे भी होना चाहिए, लेकिन हम आ, नहीं समझते। अब ये देखें ना, वो तो चलो बुज़ुर्ग थे, उन, उन्होंने तो बचपन से यही चीज़ें सुनी हैं और उनके बाल भी उतर गए हैं, तो क्या ही बोलें, उनमें तो अब कोई चेंज आने वाला है नहीं। वो वैसे कब्र में टांगे लटकाए बैठे हैं। सास जो खड़ा हुआ था वो भी सेम बातें चबड़ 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 वही कर रहा था। तो I was like कि भाई तुम्हारा दिमाग काम नहीं करता क्या? मतलब आजकल तो फाइव जी का ज़माना है, इंटरनेट खोलो और देख लो, मतलब कश्मीर को आप एक्सप्लोर कर सकते हो वर्चुअली, स्नैप स्नैपचैट पे कर लो, यूट्यूब पे कर लो, फेसबुक लाइव पे कर लो, मिल जाती हैं वीडियोस आपको। आप देखो कश्मीरी कितने खुश हैं। सिर्फ अगर आप देखो भी ना कभी जो न्यूज़ में ज़्यादातर आता भी है वो दो चार जगह का ही आ रहा होता है, जैसे कुपवाड़ा से आ रहा होता है, श्रीनगर से आ रहा होता है, या फिर इस्लामाबाद ज़िला जो है डिस्ट्रिक्ट वहाँ से आ रहा होता है, जो गांव है या पता नहीं डिस्ट्रिक्ट है।
ज़्यादा न्यूज़ में वहीं के नाम आते हैं। सो, ये जितनी मिलिटेंसी और ये सारे इलाके करीब हैं एलओसी के, ठीक है, तो उन्हीं पे ज़्यादा फोकस रहता है। बाकी मैंने कभी नहीं सुना लेह से कोई न्यूज़ आई हो, मैंने कभी नहीं सुना लद्दाख से आई हो, कारगिल सेक्टर से आई हो या फिर गुलमर्ग से आई हो। वहाँ पे बड़े लोग खुश हैं, वो तो कहते हैं कि ठीक है डेवलपमेंट होनी चाहिए, हमें तो भाई अपनी डेवलपमेंट, आज़ादी और खुशहाली से मतलब है, और वो मेरे ख्याल में बहुत खुश हैं। हमारे यहाँ तो हम जो इस साइड पे कश्मीरी रह रहे हैं वो खुश नहीं है, वो हर तीसरे दिन जो है रोला डाल के बैठे होते हैं। नेशनल मीडिया कवर ना करे वो और बात है। तो बात थी बजट की, वो भाई साहब कहीं और ही ले गए उसको। सवाल उनसे बजट का किया गया था, सीधा सीधा जवाब दे सकते थे कि भाई ठीक है इंडिया ने पैंतीस तीन सौ पचपन बिलियन का वहाँ बजट अनाउंस किया है, ये भी बता देते ना कि पाकिस्तान कितने बिलियन का बजट, हम तो बिलियन एक एक बिलियन के लिए रो रहे हैं इस टाइम। तो रादर देन का वो ये सवाल करते, क्योंकि पीपल पार्टी भी इस वक्त हुकूमत में है, कि पीपल पार्टी खुद सोचे एक मुल्क हमारे जैसा जो एक बिलियन डॉलर के लिए आईएमएफ के पैरों में पड़ा हुआ है और एक मुल्क ऐसा जो 355 बिलियन डॉलर सिर्फ कश्मीर को अलॉट कर रहे हैं, तो कितना डिफरेंस है। और आप अभी तक जो है ना अपनी हठधर्मी पे कायम है। तो उन्हें ये सोचना चाहिए था, वो तो उल्टा वही टिपिकल बातें शुरू कर दी उन्होंने। तो मैं हैरान हूँ कभी कभी शुएब पे कि वो जवाब क्यों नहीं देता भाई इनको, वो सिर्फ सुनता रहता है माइक लेके। It would be much better कि अगर वो इनको जवाब दे कि भाई तुम ये बात कर रहे हो, एक्चुअली ये है, ये देखो, तो मामला ठीक हो सकते हैं। बहरहाल हमारा तो स्टांस वही है कि हमें सोचना चाहिए कि हम क्यों पीछे हैं, और जब सोचेंगे तो हमें जवाब भी मिल जाएगा, जवाब भी मिल जाएगा तो हम सवाल ज़रूर करेंगे, सवाल करेंगे तो मुझे पक्का यकीन है अपने लोगों से ही करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, सी यू गाइस।